हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं stuffed mushroom. ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना देखने में, बच्चों को भी बहुत अच्छा लगता है और बच्चे भी खाते हैं क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे वेजिटेबल्स भी है और mushroom है, दोनों भी बहुत हेल्दी होते हैं, है ना। और कभी-कभी चीज़ भी हेल्दी ही होता है, डेली नहीं। उसके लिए हमने यहाँ पर एक पैकेट वाला mushroom लिया और ये देखिए कितना गंदा रहता है, इसको अच्छे से वॉश करना है बहुत सारे पानी से, टू थ्री बार वाटर ले लेकर अच्छे से वॉश करना है ताकि इसके जितने भी मिट्टी वाले पार्ट है वो क्लीन हो जाए। और इसका वो जो डंडे जैसा पार्ट होता है ना उसको निकाल के फिर स्पून से क्लीन कर लिए ताकि हमको यहाँ पर स्टफिंग के लिए बहुत अच्छी सी जगह मिल जाए जिस पे हम अच्छी अच्छी सब्जियाँ इसके अंदर छुपा सकें अपने बच्चों से उनको खिलाने के लिए। तो अगर आप अपने बच्चों को खिलाना चाहते हो ना सब्जियाँ तो आप ऐसे बना के खिला सकते हो, क्योंकि जब उसमें थोड़ी सी चीज़ और सब्जियों को छुपा दिया जाता है ना चीज़ के बीच में तो बच्चे बहुत खुशी खुशी खा लेते हैं। और इसका ये जो पार्ट हमने निकाला था ना इसको फेंकना नहीं है क्योंकि ये भी हेल्दी होता है ना, तो हम इसको फेंकेंगे नहीं, यूज़ करेंगे। कैसे यूज़ करेंगे मैं आगे आपको video में बताऊँगी, ठीक है। अभी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने अपना गैस ऑन कर लिया है, कढ़ाई रख लिया है गैस पर और थोड़ा सा ऑयल डाला है, बहुत थोड़ा सा, वन स्पून जितना ऑयल डालना है, बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं डाला है मैंने। आप भी बहुत ज़्यादा मत डालना क्योंकि थोड़ा हेल्दी भी बनाना है ना। और वन ऑनियन मैंने बारीक चॉप करके डाल दिया है इसमें। ऑनियन को भी बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, हल्का सा सिर्फ उसको चलाना है। और उसके बाद हमारी जो सब्जियां हैं देखिए मैंने रेड ग्रीन येलो बहुत ही कलरफुल कैप्सिकम इसमें डाला है ताकि देखने में बहुत अच्छा लगे, और थोड़ा सा कैबेज भी डाला। और जो भी सब्जियां डालना चाहते हो इसमें डाल सकते हो अपनी चॉइस से, ज़रूरी नहीं कि आपको यही सब्जियां डालना है, आपको जो पसंद है वो डालिए, जो अपने बच्चों को आप खिलाना चाहते हो। मेरे बच्चे कैप्सिकम नहीं खाते हैं ना, इसलिए मैंने कैप्सिकम को यहाँ पर छुपा दिया है। तो <laughs> और यहाँ पे जो मैंने देखा mushroom का जो मैंने पार्ट निकाला था ना, मैंने बोला था फेंकना नहीं है, उसको मैंने बारीक चॉप कर लिया, वो भी इसमें ऐड कर लिया है, ठीक है। Mushroom बहुत अच्छा होता है, ये विटामिन डी बहुत होता है इसमें, हमारी बोन के लिए भी बहुत अच्छा है, तो इसलिए बड़े बच्चों सबको खाना चाहिए। यहाँ पर वन पिंच मैंने ब्लैक पेपर, वन पिंच रेड कुटी मिर्च आती है ना, वो डाल दिया है। आपको जितना तीखा चाहिए उस हिसाब से आप डाल सकते हो। और ये पास्ता मिक्स आता है ना, वो मैंने यहाँ पर डाल दिया है। ये नहीं है तो आप स्किप भी कर सकते हो या सिर्फ प्लेन ऑरिगेनो भी डाल सकते हो, अगर आपके पास है तो ये डाल दीजिए, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और अब मैंने अभी सॉल्ट डाल दिया है, आपके टेस्ट के अनुसार आप डाल सकते हो सॉल्ट, आपको जैसा सॉल्ट चाहिए कम ज़्यादा आप डाल सकते हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा सॉल्ट नहीं खाना चाहिए वैसे, थोड़ा कम ही डालिए क्योंकि चीज़ वगैरह में भी सॉल्ट होता है। ये मोज़रेला चीज़ आता है छोटे छोटे क्यूब में, वो यहाँ पर मैंने डाला है थोड़ा चीज़ी फ्लेवर देने के लिए। और वन ये जो मैंने स्लाइस चीज़ आता है वो भी इसमें तोड़कर वन डाल दिया है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है सारे सब्जियों में, ताकि सारे सब्जियों में चीज़ का फ्लेवर आ जाए और बच्चे भी मन से खा लें।
ठीक, बच्चे और क्या बड़े भी बहुत मन से खाएंगे, आप बिलीव करो। मैं भी बनाती हूँ ना तो हमारे यहाँ भी बच्चे बड़े सब बहुत अच्छे हैं। और गैस को एकदम स्लो रखना है, आपने देखा ना मैंने एकदम स्लो रखा है, ठीक है, ताकि चीज़ हमारा जले ना। बस हल्का सा उसमें मिक्स करना है, इसको ज़्यादा पकाना नहीं है बिल्कुल भी। आप इसमें कॉर्न भी डाल सकते हो। और थोड़ा सा मैंने पिज़्ज़ा सॉस डाला है, हाफ स्पून जितना ही डाला है, बहुत थोड़ा सा सिर्फ फ्लेवर के लिए। ये देखिए कितना चीज़ी और कितना अच्छा दिख रहा है हमारा ये स्टफिंग। तो उसको ज़्यादा भूनना नहीं, मैंने आपको बताया था सब्जियों को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। ये हमारा स्टफिंग रेडी हो गया है, इसको हम प्लेट में निकाल लिए। और उसके बाद ये स्पून की हेल्प लेते हुए सारे mushroom में अच्छे से इसको स्टफ़ कर देना है दबा दबा के। जितना ज़्यादा स्टफ़ हो सकता है उतना ज़्यादा आप स्टफ़ कर दीजिए, क्योंकि जितना ज़्यादा स्टफ़ करेंगे उतनी ज़्यादा सब्जियां हमारी बॉडी में जाएगी। कोशिश करिए आप कोई डिश बनाते हो तो उसमें बहुत सारी सब्जियां वगैरह ऐसे यूज़ करो ताकि वो जंक होते हुए भी थोड़ा हेल्दी बन जाए, है ना। ये सारे स्टफ़ कर लिए मैंने mushroom में। कितने प्यारे लग रहे हैं ना हमारे mushroom, अभी और भी प्यारे लगेंगे इसमें जब मैं ऊपर से थोड़ा सा चीज़ ग्रेट कर दूँगी। ये देखिए चीज़ सब पूरे इस mushroom में मैंने चीज़ ग्रेट कर दिया है। आप भी चीज़ ग्रेट कर दीजिए थोड़ा सा, देखने में बहुत अच्छा लगेगा। ये देखिए अगर आप चीज़ नहीं डालना चाहते हो तो आप यहाँ पर पनीर भी डाल सकते हो ग्रेट करके ऊपर से, वो भी बहुत अच्छा लगता है। और अभी कढ़ाई में मैंने हाफ स्पून बटर लिया है, बहुत थोड़ा सा, और उसको पूरे कढ़ाई में अच्छे से फैला देंगे हम लोग, ठीक है। और फैलाने के बाद अभी यहाँ पर हमने mushroom जो मैंने स्टफ़ किया था ना, वो एक एक करके सबको यहाँ पर रख देंगे रोस्ट होने के लिए। ये देखिए सारे mushroom मैंने रख दिए हैं कढ़ाई में। अब इसको ढक्कन से ढक देंगे हम लोग। और गैस को बहुत मीडियम आंच पे रखना है, एकदम स्लो भी नहीं रखना है, क्योंकि mushroom में पानी छोड़ता है ना, तो थोड़ा सा मीडियम आंच पे ही रखना है पहले। बाद में जब उसका पानी जल जाएगा फिर स्लो कर देंगे। देखिए कितना सारा पानी इसमें छोड़ दिया है, आप देख सकते हो। ये देखिए, है ना। बट थोड़ी देर में ये पानी जल जाएगा और इसका कलर बहुत अच्छा हो जाएगा और बहुत अच्छे से पक जाएगा। ये देखिए five minutes, five to seven minute में सारे पानी जल गया और ये कुछ ऐसा हमारा mushroom stuffing रेडी हो गया। ये देखिए इसको हम प्लेट में निकाल लेंगे एक एक करके। बहुत ही यम्मी लग रहा है ना देखकर। और हमारा mushroom रेडी हो गया, mushroom stuffing. ऊपर से मैंने चीज़ थोड़ा सा और ग्रेट किया जो बचे हुए थे ना। और ये देखिए कुछ इस तरह से रेडी हो गया। आप इसको ग्रीन चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हो, शेज़वान चटनी के साथ, या ऐसे भी खा सकते हो। अगर video पसंद आए तो लाइक share subscribe करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye.